गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, यूनीट 2 सॉलूशन्स हम डिसकस कर रहे थे, इन टुडेइस लेक्च्छर वी विल डिसकस नुमेरिकल ओफ एन्सी आर्टी, कोश्च नमबर 1, 100 ग्राम ओफ लिक्विड ए, जिसका मोला मास हमें गिवन है, 140 ग्राम पर मोल, was dissolved in 1000 ग्राम और मॉला मास हमें गिवन है, 180 ग्राम पर मॉल, जो वेपर प्रेशर है, पी टोल हमें गिवन है, 500 तॉर, हमें क्या निकालना है, वेपर प्रेशर ओ लिक्विड ए, यानि पी दॉरल. और इट्स वेपर प्रेशर इन दस सॉलूइशन, इफ दर टोटल वेपर प्रेशर यानि P टोटल हमें गिवन है 475 तॉर, तो सबसे पहले हम नंबर ओफ मोल्स निकाल लेंगे, लिक्विड A के, सॉल्यूट के, 100 अपॉन 140 ग्राम पर मोल, जिसका फॉर्मला ओता है, नंबर ओ और लिक्विड भी, डिवाइड बाइ मोला मास, 50 बाइ 9 मोल, तो हम मोल फ्रेक्शन ओफ A अंदा सॉलूशन निकालेंगे, X से निकालेंगे, 5 बाइ 7, जिसका हमें मोल फ्रेक्शन निकालना ओता है, यानि A का, हमें नंबर ओफ मोल्स दिवाइड बाइ टोटल नंबर ओफ मोल, स्मोल फ्रेक्शन निकल जाएगा इस तरह से, 5 बाइ 7 दिवाइड बाइ 395 बाइ 63, 5 बाइ 7 इंटू 63 डिवाइड बाइ 395, तो हमारा आंसर आजाएगा, इसका मोल फ्रेक्शन ओफ A इंदा सॉलूशन 0.114, इसी तरह हम मोल फ्रेक्शन निकालेंगे, B का इंदा सॉल 0.886, P not B की हमें value दे रखी है, P not A की निकालने हैं 500 और, हम apply करेंगे Rolts law को, P A equals to P not A into X से, जो partial vapor pressure है, A component का वो directly proportional है, vapor pressure of A in the pure state multiplied by the mole fraction of that A in the solution, यही तो Rolts law कहता है, P not A into X से, P not A हमें निकालना है, X से हमारा आ गया है, 0.114, P B equals to P not B X B, P B equals to P not B हमें given है, 500 और into X B हमने अभी निकाल लिया है, तो 443 और हमारा गया, P total equals to PA plus P B है, according to Dalton's law हमने discuss किया था Rolts law में, 475 equals to 0.114, P not A plus 443, तो इस तरह से हमने यहाँ पे रख दिया PA की value और PB की value हमारी आई गई थी, P not A equals to 475 minus 443 divided by 0.114 equals to 280.7 टॉर, P not A into XA हम यहाँ पे P not A की value रख देंगे, 280.7 into XA हमारा निकला वही था, 0.114 तो यह हमारा आगया, PA 32 टॉर. Now students, next numerical अब हम देखते हैं, Question number 2, The vapor pressure of pure liquid A and B are 440 and 700 mmHg at 350 Kelvin respectively. हमें निकालना है, Composition of the liquid mixture if total vapor pressure is 600 mmHg. P total हमें दे रख है, P not A भी दे रख है और P not B भी दे रख है हमें. हमें mole fraction निकालना है यहाँ पे. तो P not A equals to 450 mmHg, P not B equals to 700 mmHg. Applying Rawls law हम अप्लाय कर है, P A equals to P not A into XA and P B equals to P not B into XB. P total equals to P A plus P B. P total equals to हम इसकी values यहाँ पे रख देंगे इन दोनों की. P not A XA plus P not B XB. P not A XA plus P not B XB को हमने क्या ले लिया? 1 minus XA क्योंकि XA plus XB equals to 1 होता है. Mole fraction of one component plus mole fraction of sum of mole fraction of two components या जिते भी होंगे components equals to 1 होता है. तो P total equals to P not B plus XA को हमने common लिया P not A minus P not B. अब हम substitute कर देंगे इनकी values यहाँ पे. P total की हमें given है value, कितनी है हमारी? 600 equals to P not B की value 700 है, plus P not A 450 minus 700 P not B की value XA. 250 XA equals to 100, XA equals to 100 upon 250 equals to 0.40. Now students, XA तो हमारा निकल गया है, XB equals to 1 minus 0.40 equals to 0.60. अब हम P not A into XA 450 into 0.40, P not A equals to 180 mm यह हमारा आ गया. इसी तरह PB हम निकाल लेंगे P not B XB 700 into 0.60, इस तरह PB हमारा आ जाएगा 420 mm. तो यह थे answers हमारे Rolls Law के कुछ questions.